थोड़ी ज़मीन है आपके पास, स्वरोजगार करना चाहते हैं, अपना कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम इस VIDEO को बनाए हैं।
पेड़ जो है ये बहुत कम खर्च में अच्छा इनकम देने वाला है।
अच्छा,
वो पचास के बदले पचहत्तर रिटर्न हो जाता है। ये कितना PROFIT होता है?
तो गाइस तो लगभग मैं ये मान के चलूँ कि इससे कम से कम डेढ़ पौने दो लाख रुपया इनकम किया जा सकता है प्रतिवर्ष।
हाँ, प्रति वर्ष किया जा सकता।
कुछ खर्चा भी होगा इसके अंदर से, कोड़ाई में, इसमें दवाई में, उसके अंदर इनको नब्बे परसेंट SUBSIDY मिला है।
खर्च खर्च मामूली सा है।
तो इस VIDEO के बाद अगला VIDEO वो होगा, उसके अंदर भी हम डिटेल में इसके बारे में जानकारी देंगे, उस VIDEO को भी जरूर देखिएगा।
तो दोस्तों
आज फिर हम एक VIDEO के लिए पहुंचे हुए हैं बंघौर नारायणपुर, और ये पड़ता है पीरो प्रखंड और डिस्ट्रिक्ट इसका लगेगा भोजपुर। और शायद एवरग्रीन बाबा को आप बिल्कुल अच्छे से जानते होंगे, इनका नाम है सतदेव सिंह और हमारे साथ है राजेंद्र सिंह जी और संतोष सिंह जी। ये तीन आदमी हैं, कुछ गपशप करेंगे और आपके जीवन में इससे क्या जुड़ के बेनिफिट मिलने वाला है, बिल्कुल VIDEO को ध्यान से देखिएगा। थोड़ी ज़मीन है आपके पास, स्वरोजगार करना चाहते हैं, अपना कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम इस VIDEO को बनाए हैं। तो सबसे पहले तो ये लोग से मुलाकात करा दिया मैंने आपका, और आपसे इनसे फिर जानकारी लेंगे कि क्या आज दिखाने वाले हैं, क्या बताने वाले हैं। तो आज क्या किस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, क्या बताने वाले हैं आम के बारे में, क्या बताने वाले हैं
आम के बारे में, आम को जितने हम लगाए हैं ये पेड़ जो है ये बहुत कम खर्च में अच्छा इनकम देने वाला है।
जी? अच्छा, तो कैसे शुरू हुआ था ये पूरा डिटेल में हम आपसे चाहते हैं कि पूरा जानकारी दीजिए कि कितने में आपको लागत लगा था, कितना SUBSIDY मिला था, कितना ज़मीन है, कितना आम है, कितना इसमें आप कमाई हो सकता है, पूरा जानकारी दीजिए हमारे व्यूअर्स।
ये ज़मीन एक एकड़ का है।
जी।
एक एकड़ में बगीचा लगा हुआ है जो कि उद्यान विभाग से मैंने इसको पास कराया था।
जी। जी।
जो को उद्यान विभाग में एक एकड़ का एलपीसी बना कर दिया तो हमको एक सौ साठ गाछी उसमें से उपलब्ध मिला। एक गाछी का
अच्छा, ये एलपीसी, एलपीसी क्या है?
एलपीसी खेत का लैंड पोजीशन देना पड़ता है कि इसमें खेत का कितना पोजीशन दिया जाएगा, उसमें हमारा खेत ज़मीन प्रॉपर्टी पड़ता है, उसमें लगाने के लिए हमको एलपीसी बनाना पड़ता है।
अच्छा। जी। जी।
जबकि हमारे नाम से ज़मीन नहीं है तो हमको एलपीसी बनाना पड़ता है।
हम्म। अच्छा।
जब हमारे नाम से ज़मीन रहता तो हमको एलपीसी नहीं बनाना पड़ता।
अच्छा।
इसके लिए एलपीसी बनाकर तब ये उद्यान में ऑनलाइन किया जाता है।
अच्छा।
ऑनलाइन करने के बाद में ही गाछी मिलता है। एक एकड़ पर एक सौ साठ गाछी मिलती है।
एक एकड़ पे 160। और जैसा आपने कहा कि एलपीसी तब बनाना पड़ता है अगर जमीन अपना ना हो।
एक सौ साठ। ये हमारे नाम से ज़मीन नहीं है, हमारे बाबा दादा के नाम से ज़मीन है, तो अपना नाम से शो करने के लिए उसको एलपीसी बनाना पड़ता है।
जी। जी। जी।
इसीलिए वो एलपीसी बनता है कि हमारा प्रॉपर्टी है लेकिन हमारे नाम से नहीं है, दखल कब्ज हमारा है, इसके लिए एलपीसी बनाया जाता है।
अच्छा। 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 अच्छा।
और उसमें हमने बगीचा लिया, एक सौ साठ गाछी को हर एक पौधा को पचास रुपया गाछी पर पीस देना जमा करना पड़ता है उद्यान विभाग में, पचास रुपया।
जी। हम्म। पचास रुपया।
और पचास रुपया देने के बाद में उस गाछी से हमको एक सौ साठ गाछी मिलती है।
मतलब टोटल आपने कितना पैसा जमा किया 107 गांची के लिए कट?
तो सर साठ है, पचास के एवरेज,
160 गांची के लिए आपने एक गांची पे पचास रुपया।
एक गाछी पर पचास रुपया पचास रुपया। और फिर मिलता है उसमें अनुदान जब गाछी ला कर लग जाती है, लगने के बाद में उसको उद्यान विभाग से पदाधिकारी आकर इंक्वायरी कर लेते हैं कि हम गाछी ऑलरेडी तैयार है तो उद्यान विभाग से फिर वो पैसा रिटर्न हो जाता है।
अच्छा ठीक है। हाँ। हम्म। अच्छा।
वो पचास के बदले पचहत्तर रिटर्न हो जाता है,
तो गाइस यहाँ पे प्लस पॉइंट आपको क्या है कि आपने पचास रुपये दिया, यानी कि 160 गांच, यानी कि उसके लिए आपने जो जमा किया है पचास रुपये के हिसाब से आठ हज़ार रुपये, और उसके बाद पचहत्तर रुपये के हिसाब से यानी कि पच्चीस परसेंट एडिशनल पैसा आपको रिटर्न होता है।
रिटर्न होता है उसमें।
अच्छा।
वो रिटर्न होके बाद काम समाप्त हो जाता है। इसके बाद अपना खेती शुरू कीजिए, उसे में गवर्नमेंट का कोई एतराज़ नहीं है।
अच्छा। तो इसके लिए क्या प्रोसेस है, कैसे ये हो पाता है?
ये उद्यान विभाग में ऑनलाइन किया जाता है।
ऑनलाइन?
ऑनलाइन करने के बाद जो उधर से परमिट आता है कि आपको ऑनलाइन ओके हो गया है, अपना गाछी आकर ले जाइए।
जी। अच्छा।
तो इसके बाद पैसा जमा होता है। पैसा जमा करने के बाद वो गाछी हमको मिलता है।
अच्छा। अच्छा।
वहाँ से गाछी हम लाकर यहाँ पर व्यवस्था करते हैं अपने फील्ड में और उसको व्यवस्था कर कर अपना उत्पादन करते हैं।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, दूसरा चीज़ पूछना चाहूँगा कि ये जो पूरा आपका बगीचा है ये कितने साल पुराना है? यहाँ पे दो बगीचे मेरे को दिखाई दे रहे हैं, एक का बड़ा पेड़ है, एक कुछ छोटा पेड़ वाला है, ये दोनों में?
एक बगीचा जो है ये छः बारह साल का है और दूसरा छः साल का बगीचा है, छः साल का है।
अच्छा। छः साल का बगीचा है। अगर मैं औसत निकालूं, अगर इन आमों को अगर प्रति वर्ष इसको बेचा जाए, यानी पहले चीज़ तो दूसरा ये मैं चाहूँगा आपसे पूछना कि प्रति वर्ष तो आम कभी फलता नहीं है,
नहीं, ये गाछी प्रति साल फलता है, इसलिए कि
क्योंकि मैं भी जो देख रहा हूँ बचपन से कि एक साल आता है आम और दूसरे साल नहीं आता है।
नहीं, कारण क्या है कि नहीं आने वाला वो होता है जिसमें कोड़ाई खनाई नहीं होता है, दवा दारू का सदुपयोग नहीं होगा तो गाछी पर एक साल बीच कर कर आएगा,
जी। तो आपका जो ये आम का गांच है ये क्या प्रति वर्ष फलता है?
प्रति वर्ष फलता है, इसलिए कि इसमें कोड़ाई खनाई और खाद बीज उसको सदुपयोग दिया जाता है।
अच्छा। जी।
इस
और अगर मैं बात करूं आम का, तो इस पूरे बगीचे से अगर इसको आप बेचते हैं तो कितना पैसा कमाया जा सकता है?
मैंने बगीचा में कम से कम अभी जो बारह साल का गाछी जो है वो कम से कम नहीं तो दस क्विंटल एक पेड़ पर आम निकलता है प्रति वर्ष।
जी। प्रति वर्ष।
तो इसमें कम से कम नहीं तो सत्तर गाछी जो है जो कि बारह साल का है वो दस क्विंटल देगा तकरीबन।
अच्छा। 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 अच्छा।
और निकालना है तो उसमें से तीस प्रतिशत का तीस रुपये किलो के हिसाब से आप मिला लीजिए कि कितना PROFIT होता है।
तो लगभग मैं ये मान के चलूं कि इससे कम से कम डेढ़ पौने दो लाख रुपया इनकम किया जा सकता है प्रति वर्ष।
हाँ, प्रति वर्ष किया जा सकता।
कुछ खर्चा भी होगा इसके अंदर से, कोड़ाई में, इसमें दवाई में?
खर्च खर्च मामूली सा है, इसको केवल कोड़ाई करना है।
जी।
तुम कोड़ाई में यदि मान लीजिए कि हाँ, हम जितने भी बगीचा लग, पेड़ लगा हुआ है सब लाइनिंग से लगा है, लाइनिंग है तो हमको खर्च कम पड़ जाता है, इसलिए कि हम पावर टेलर से इसको जोतवा देते हैं, कोड़ना कम पड़ जाता है।
जी। जी। जी।
खाद भी दवा जो है वो एक साल में दो बार दवा का सदुपयोग करते हैं छः छः माह पर।
जी।
इसलिए गाछ का फल जो है बराबर ही सदुपयोग देने वाला हो जाता है।
तो गाइस इस VIDEO में हमने आम के बगीचे के बारे बारे में थोड़ा चीज़ बताया है। अगर डिटेल में आप चाहते हैं इसकी जानकारी तो राजेंद्र सिंह जी का नंबर डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और स्क्रीन पे भी शो कर रहा है। उसके बाद वहां से इनसे पूरा डिटेल ले सकते हैं कि आपको SUBSIDY कैसे मिलेगा और इनका पूरा अनुभव भी आप ले सकते हैं। काफ़ी लेबोरियस किसान है, काफ़ी मेहनती किसान है, प्रगतिशील किसान है, अच्छा काम कर रहे हैं किसानी में। आप भी इनके अनुभव को लेकर आप अपना जीवन भी सफल कर सकते हैं और आप भी आम का बगीचा, आम की बागवानी कर सकते हैं। तो गाइस उम्मीद करता हूँ VIDEO आपको पसंद आया होगा और VIDEO अगर पसंद आ रहा है तो फेसबुक पेज पे हमारे पेज को करिएगा फॉलो और देख रहे हैं अगर यूट्यूब पे तो करिएगा करिएगा चैनल को सब्सक्राइब। मिलेंगे गाइस अगले VIDEO में, तब तक के लिए thank you, bye bye, Jai Hind.